हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? तो आज हम पढ़ेंगे पाठ दस पैटर्न। सबसे पहले मैं आपको पैटर्न के बारे में बताना चाहती हूँ कि पैटर्न होता क्या है। पैटर्न का मतलब होता है जब भी हम किसी कार्य को करते हैं, उस कार्य को करने का तरीका। कई बारी हम एक ही कार्य को करने के लिए अलग-अलग तरीकों का इस्तेमाल करते हैं। इसी के साथ आपने देखा होगा कि कई बार घरों की जो दीवारें होती हैं उनके अलग-अलग डिज़ाइन होते हैं। उन डिज़ाइन के लिए भी हम पैटर्न शब्द का इस्तेमाल करते हैं। या फिर जो आपके घर में चादर होती है या दुपट्टे होते हैं, उनमें भी जो डिज़ाइन बने होते हैं उनको भी हम पैटर्न के नाम से बुलाते हैं। तो हम अपना पाठ शुरू करते हैं, पैटर्न। टीनू ने इस ब्लॉक की मदद से एक साड़ी बनाई है। आप देख रहे हो यहाँ पे ये जो डिजाइन बना हुआ है उसने क्या करा है, इसकी मदद से एक साड़ी बनाई है। अब फिर उसने यह चादर भी इसी ब्लॉक से बनाई। अब उसने क्या करा, पहले तो उसने देखो जैसे आपको ये डिजाइन दिया हुआ है उसने उसको सीधा सीधा खड़ा करके यहाँ पे एक डिजाइन बनाया है। पहले सीधा सीधा ऊपर खड़ा करा है, नीचे वाली लाइन में उसने क्या करा, उसको उल्टा कर दिया। फिर बीच में उसने क्या करा है कि उसका सिरे को एक तरफ दाएँ तरफ कर दिया है और बाएँ तरफ यानी कि उसको उल्टा करके लगा के उसने ये साड़ी का डिजाइन बना दिया। अब यहाँ पे उसने क्या करा है, चादर में उसने इस ब्लॉक की मदद से देखो क्या करा, पहले उसने उसका सिरा दाएँ तरफ को करा है एक और बाएँ तरफ को भी करके, और फिर एक एक का उसने ऊपर करा है और एक उसने नीचे करा, तो जिससे उसने एक फूल जैसा डिजाइन बना दिया इससे। अब उसने इस ब्लॉक की मदद से यह दुपट्टा भी बनाया है। आप देख रहे हो यहाँ पे उसने क्या करा है, पहली लाइन में उसने ब्लॉक के सिरे को नीचे की तरफ कर दिया, दूसरी लाइन में उसने ब्लॉक के सिरे को ऊपर की तरफ को कर दिया, और इसी तरह उसने इस पैटर्न को पूरा करा है यहाँ पे। क्या तुमने देखा कि टीनू ने एक ही ब्लॉक के प्रयोग से अलग-अलग पैटर्न कैसे बनाए? तो आपने देखा ही है कि उसने देखो कि एक डिजाइन, एक ब्लॉक था उसके पास जिसका उसने अलग-अलग तरीकों से प्रयोग करके तीन चीजें, यानी कि सबसे पहले साड़ी, फिर चादर और फिर दुपट्टा बनाया है।
अब तुम भी इस ब्लॉक की मदद से आपको क्या करना है, तीन अलग अलग पैटर्न बनाने हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हो आपको ब्लॉक दिया हुआ है। पहले तो एक तीर का जैसे एरो होता है वो बना है और उसके ऊपर एक ये सर्कल बना हुआ है। तो आप इसको कैसे बना सकते हो? सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जो है पहले बॉक्स में हम इसको जो तीर जैसा एरो बना है और इसमें ये जो गोला बना है, इस गोले को हम बाईं साइड को करेंगे, बाईं तरफ को कर देंगे और उसके साथ वाले बॉक्स में हम क्या करेंगे, उसके गोले वाले सिरे को दाईं तरफ कर देंगे। यानी कि जब हम इनको देखेंगे तो दोनों एक दूसरे के अब उल्टे साइड में इनको हम रख देंगे। इस तरीके से आप ये एक पैटर्न पूरा कर सकते हो। दूसरे पैटर्न में हम क्या करेंगे कि पहले दो बॉक्स में, यानी कि हम ऊपर वाले बॉक्स में और नीचे वाले बॉक्स में इनको हम सीधा ही रख देंगे, जैसे कि आपको ब्लॉक दिखाया हुआ है। और उसके बाद वाले दोनों बॉक्स में, ऊपर और नीचे वाले बॉक्स में हम इनको क्या कर देंगे, इनके जो गोला वाला सिरा है उसको हम दाएं तरफ को मुंह करके इसको रख देंगे। और इसी तरीके से आपको ये पूरा पैटर्न पूरा करना है। इसके अलावा फिर हम जब आखिरी वाले पैटर्न में जाएंगे तो हम इसको क्या करेंगे, पहले के दो बॉक्स में, ऊपर और नीचे वाले बॉक्स में हम इसको सीधा रख देंगे, जैसे कि आपको ब्लॉक का डिजाइन दिखाया हुआ है। उसके बाद के दो ब्लॉक्स, दो बॉक्स में, ऊपर और नीचे वाले में आप इस जो ब्लॉक है इसको उल्टा करके आप रख दोगे और इसी तरह आप ये पूरा करोगे। इसके अलावा अगर आपको कोई और भी तरीका आता है तो आप उस तरीके से इस पैटर्न को पूरा कर सकते हो। अब यामिनी ने अपने ब्लॉकों से अलग-अलग पैटर्न बनाए। क्या तुम इन पैटर्नों को आगे बढ़ाने में उसकी मदद कर सकते हो? तो सबसे पहले तो आपको देखना है कि उसने पैटर्न में क्या तरीका इस्तेमाल किया है, उसके बाद आप उसको पूरा कर सकते हो। तो हमने देखा कि जो पहला पैटर्न है उसमें उसने क्या किया है, सबसे पहले एक पत्ते का इस्तेमाल किया है, फिर दूसरे बॉक्स में दो पत्तों का इस्तेमाल किया है, तीसरे बॉक्स में तीन पत्तों का इस्तेमाल किया है और चौथे बॉक्स में चार पत्तों का इस्तेमाल किया है। तो अब इसी तरह हमें भी ये पूरा करना है। पांचवें बॉक्स में हम एक पत्ता इस्तेमाल करेंगे, छठे बॉक्स में हम दो पत्तों का इस्तेमाल करेंगे, जैसे यहाँ पे बनाया है आपको सेम इसी तरह बनाना है। फिर जो है सातवें बॉक्स में हम तीन पत्तों का इस्तेमाल करेंगे और आखिरी आठवें बॉक्स में हम ये चार पत्तों का इस्तेमाल करके सेम ऐसा ही डिजाइन बना देंगे।
अब हमें दूसरा पैटर्न को पूरा करना है। तो आप यहाँ पे देखोगे उसने क्या करा है, पहले के जो दो बॉक्स हैं उसने उसमें दो दो लाइनों का इस्तेमाल किया है, लेकिन फर्क क्या है, जो उसने उसमें लाइनें खींची हैं, जो डिज़ाइन बनाया है उसमें पहले बॉक्स में लाइनों का सिरा नीचे को कर रखा है और दूसरे में ऊपर को किया हुआ है। उसके बाद उसने क्या किया, फिर से उसने जो है लाइनें तो दोनों बॉक्स में तीन तीन रखी हैं, लेकिन जो उस पे उसने तीर से जो बनाए हुए हैं, तीर की तरह डिजाइन बनाया हुआ है, तीसरे बॉक्स में उसने उन तीर का डिजाइन नीचे को करा हुआ है और चौथे बॉक्स में ऊपर को करा हुआ है। अब इसी तरह आपको ये पैटर्न पूरा करना है। तो हम इसमें क्या करेंगे, हम चौथे बॉक्स में हम जो है फिर से तीन लाइनें बनाएंगे, चौथे और पांचवें बॉक्स में हम तीन तीन लाइनें बनाएंगे और उसको हम ऊपर की तरफ को करेंगे। यहाँ पे देखो ये एक गलती हो गई है कि आ, नहीं, हम यहाँ पे क्या करेंगे, चार चार लाइनें बनाएंगे चौथे बॉक्स में और पांचवें बॉक्स में हम चार चार लाइनें बनाएंगे। उसके बाद पहले वाले में हम जो लाइनों का डिजाइन बनाया है उसका सिरा नीचे को करेंगे और छठे में ऊपर को कर देंगे। उसके बाद आखिरी बॉक्स में हम फिर पांच लाइनें बनाएंगे और उसमें जो जो ये डिजाइन बना है उसका सिरा नीचे को कर देंगे। अब तीसरा पैटर्न है, तीसरे पैटर्न में उसने क्या करा है, एक गोला बना है और गोले में चार हिस्से उसने करे हुए हैं, चार बराबर भाग करे हुए हैं। तो सबसे पहले उसने क्या करा है, ऊपर के जो दो भाग हैं उसके दाएं हिस्से, दाएं भाग को उसने रंग करा हुआ है। फिर दूसरे बॉक्स में उसने गोले के नीचे के दो भागों में से दाएं भाग को रंग करा हुआ है। फिर तीसरे गोले में उसने गोले के जो नीचे के दो भाग हैं उसमें से बाएं भाग को रंग करा हुआ है। अब आपको यही तरीका आगे इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, एक गोला बनाओगे, उसके बाद उसको चार बराबर भागों में बांट दोगे। फिर जो ऊपर के दो भाग हैं उसमें से आप उसके दाएं वाले भाग को रंग कर दोगे।
इसी तरह फिर आप अपने पाँचवें बॉक्स में फिर से एक गोला बनाकर उसमें चार भागों में बांटकर उसके नीचे के दो भाग में से जो दाएँ वाला भाग होगा उसको रंग करोगे। फिर आखिरी बॉक्स में फिर से गोला बनाओगे, उसे चार भागों में बांट दोगे और नीचे के जो दो हिस्से हैं उसमें से आप उसके बाएँ हिस्से को रंग कर दोगे। और इसी तरह हमने अपने तीनों पैटर्न पूरे कर दिए। अब आगे का आपका कार्य है, हम संख्याओं और अक्षरों से भी पैटर्न बना सकते हैं। नीचे कुछ उदाहरण दिए गए हैं, उनको देखो और आगे बढ़ाओ। तो मैंने आपको बताया था कि जो पैटर्न है उसका मतलब होता है तरीका। तो तरीका तो हम हर जगह इस्तेमाल करते हैं, चाहे किसी भी काम को करने के लिए, किसी संख्याओं को जोड़ने के लिए, किसी संख्या को आगे बढ़ाने के लिए या फिर अपने डिज़ाइन को बनाने के लिए। तो पहले तो हमने डिज़ाइन बनाने में पैटर्न का इस्तेमाल किया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो संख्याएँ भी दी हुई है और आपको जो है ये ए बी सी डी के अक्षर दिए हुए हैं, उनको पूरा करने में आपको ये तरीका इस्तेमाल करना है। तो देखो यहाँ पे आप देख रहे हो, सबसे पहले लिखा है ए बी सी, उसके बाद लिखा है डी ई एफ, फिर लिखा है जी एच आई। तो हमने देखा कि यहाँ पे उसने क्या तरीका इस्तेमाल किया है, उसने जो जो ये अक्षर होते हैं ए बी सी डी, उन्होंने तीन तीन को एक साथ लिखा है और अगले गोले में उसने फिर तीन लिखने के बाद जो आगे से शुरू होता है उसके आगे जो होते हैं अक्षर उनको लिखा है। तो इसी तरह आपको तीन तीन यहाँ पर लिखने हैं। तो आपको पता है सबसे पहले यहाँ पे लिखा है ए बी सी, उसके बाद लिखा है डी ई एफ, फिर लिखा है जी एच आई, उसके बाद हमारा आता है जे के एल, उसके बाद हम लिखेंगे एम एन ओ और फिर लिखेंगे हम पी क्यू आर। तो एक पैटर्न हमारा पूरा हो गया। दूसरा पैटर्न हमें पहचानना है। यहाँ पे लिखा है 28 जेड 27 वाई 26 एक्स। तो हमने इसमें देखा कि उसने क्या करा है, उसने उल्टी गिनती यहाँ पे लिखी हुई है, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि संख्याओं में से एक संख्या कम करके उसने यहाँ पे लिखी हुई है। और संख्या के साथ यहाँ पे उसने लेटर्स भी लिखे हुए हैं, ए बी सी डी आप देख रहे हो यहाँ पे, तो वो उसने उल्टी ए बी सी डी लिखी है।
आपने देखा होगा कि Z सबसे लास्ट में आता है, तो उसने Z से इसको शुरू किया है। तो अब यहाँ पे उसने लिखा है 28 Z। 28 Z में से पहले आता है 27, 28 से पहले 27 आता है और Z से पहले Y आता है, तो यहाँ पे लिख दिया 27 Y। अब 27 से पहले आता है 26 और Y से पहले आता है X, तो इस बॉक्स में आ गया 26 X। अब इसके अगले में आप लिखोगे 25 से पहले आता है, ओ 26 से पहले आता है 25 और X से पहले आता है W, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 25 W। इसके बाद जो है 25 से पहले आता है 24 और W से पहले आता है V, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 24 V। उसके बाद 24 से पहले आता है 23 और ते-, वी से पहले आता है U, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 23 U। तो हमने अपना दूसरा पेटेर्न भी पूरा कर दिया। अब हम आते हैं तीसरे पेटेर्न में। यहाँ पे हम देख, हमने देखा कि सबसे पहले लिखा है आठ सौ चौसठ, उसके बाद लिखा है सात सौ चौसठ, फिर लिखा है छह सौ चौसठ। तो हमने यहाँ पे देखा आ कि जो यहाँ पे तरीका है उसने क्या करा है, सबसे पहली संख्या से 100 घटाकर जो आया वो उसने दूसरे बॉक्स में लिख दिया। फिर इसी तरह दूसरी बॉक्स की संख्या में से 100 घटाकर जो संख्या आई वो उसने तीसरी संख्या में लिख दिया। अब हमें आगे भी इसी तरह इसको पूरा करना है। तो यहाँ पे तीसरी संख्या है छह सौ चौसठ, तो छह सौ चौसठ से आप फिर से 100 घटा कर दोगे तो हमारे पास संख्या आएगी पाँच सौ चौसठ। पाँच सौ चौसठ में से फिर से आप 100 घटा कर दोगे तो हमारे पास संख्या आएगी चार सौ चौसठ। और आखिरी बॉक्स के लिए भी हमें इसी तरह का पेटेर्न इस्तेमाल करना है। चार सौ चौसठ में से आप 100 घटा दोगे तो हमारा आ जाएगा तीन सौ चौसठ। अब हम करते हैं अगला पेटेर्न। अगले पेटेर्न में लिखा है, पहले में लिखा है 9, उसके बाद लिखा है 109, फिर लिखा है 209। तो यहाँ पे आपने देखा कि 9 सब में ही इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन हर बॉक्स में 100 संख्या जोड़ दी है, 100 से उसको बढ़ा दिया है। तो सबसे पहले लिखा है 9, उसके बाद उसने जब उसमें 100 जोड़ा तो हमारी दूसरी संख्या बन गई 109। फिर 109 में 100 फिर से जोड़ा तो हमारी संख्या बन गई 209। अब आगे भी हमें इसी तरह करना है।
209 में आप 100 जोड़ दोगे तो हमारी चौथी संख्या बन जाएगी 309। फिर 309 में आप फिर से 100 जोड़ दोगे तो हमारी संख्या बन जाएगी 409। फिर से 409 में आप 100 जोड़ दोगे तो हमारी आखिरी संख्या जो बनेगी वो बनेगी 509। अब आपको कहा है संख्याओं का प्रयोग करते हुए अपने पैटर्न खुद बनाओ। तो आपको क्या करना है, मैंने बताया था पैटर्न हम हर जगह इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पे आपको इसीलिए बोला है कि संख्याओं का इस्तेमाल करो और फिर पैटर्न बनाओ। तो हम पहले पैटर्न में क्या करेंगे, हम पहले बॉक्स में लिखेंगे 10, दूसरे बॉक्स में लिखेंगे 20, तीसरे बॉक्स में लिखेंगे 30, चौथे बॉक्स में लिखेंगे 40, पांचवें बॉक्स में लिखेंगे 50 और छठे बॉक्स में लिखेंगे 60। तो आपने यहाँ पे बताओ क्या पैटर्न को आपने देखा। हमने जो यहाँ पे पैटर्न इस्तेमाल करा है वो हमने ये करा, हमने जो पहली संख्या है उसमें 10 जोड़ दिया और इसी तरह आगे की संख्याओं में हमने 10 जोड़कर हम अगली संख्या बनाई हमने। तो ये था हमारा पैटर्न जिसमें कि हमने 10 जोड़कर संख्याओं को बनाया है। अब हम क्या करेंगे, अगला पैटर्न बनाते हैं। अगला पैटर्न हम बनाएंगे, पहले में हम लिखेंगे 100, दूसरे में लिखेंगे 200, तीसरे में 300, चौथे में 400, पांचवें में 500 और छठे में 600। तो इसमें हमने क्या पैटर्न इस्तेमाल करा है, इसमें हमने हर संख्या में 100 जोड़ते गए और अगली संख्या को बनाते गए। तो ये था हमारा दूसरा पैटर्न। आप इसके अलावा अपनी मर्जी से भी कुछ और पैटर्न बना सकते हो। जैसे कि मैंने पहले पैटर्न में 10 संख्या को जोड़ा है, दूसरे में 100 को जोड़ा है। आप इसी तरह 5 जोड़कर भी बना सकते हो, जैसे कि पहली 5 लिख के दूसरी बॉक्स में 10 लिख के, यानी कि 5-5 अंक जोड़ के। तो आपको अगर कोई और पैटर्न आता है तो आप वो भी यहाँ पे लिख सकते हो, लेकिन आपको संख्याओं का ही इस्तेमाल करना है। अब आगे है, आपको बिना संख्याओं का पैटर्न बनाना है। यहाँ पे अभी तो आपने संख्या का इस्तेमाल करके बनाया था, अब बिना संख्या के बनाना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले बॉक्स में हम लिखेंगे ए को दो बार, यानी कि ए ए।
दूसरे बॉक्स में हम बी को दो बार लिखेंगे, बी बी। तीसरे बॉक्स में हम सी को दो बार लिखेंगे, सी सी। चौथे बॉक्स में हम डी को दो बार लिखेंगे, डी डी। तीसरे पांचवें बॉक्स में हम ई को दो बार लिखेंगे, ई ई। और फिर आखिरी जो बॉक्स है उसमें हम एफ को दो बार लिख देंगे, एफ एफ। तो इसमें हमने क्या पैटर्न इस्तेमाल इस्तेमाल किया है? हमने एक अक्षर को दो बार लिखा है, लेकिन हम जब भी अगले बॉक्स में गए तो हमने उसका अगला अक्षर लिखा है, जैसे कि ए के बाद आता है बी, बी के बाद आता है सी। तो इसी तरह आप यहाँ पर अपना भी कुछ पैटर्न इस्तेमाल कर सकते हो। ये मैंने आपको उदाहरण के लिए दिया है कि हम इसको कैसे कर सकते हैं। अब अगला कार्य है, कोई संख्या दोबारा ना आए। दिए गए संख्या चार्ट को देखो, क्या तुम्हें कोई पैटर्न नजर आया? तो आप देखोगे हमारे पहले जो ऊपर की लाइन में तीन बॉक्स लिख बने हैं, उसमें पहले लिखा है एक, फिर लिखा है दो, फिर लिखा है तीन। फिर दूसरी लाइन में जो बॉक्स बने हैं उसमें लिखा है तीन, फिर लिखा है एक, फिर लिखा है दो। फिर तीसरी लाइन में जो तीन बॉक्स बने हैं उसमें सबसे पहले लिखा है दो, फिर लिखा है तीन, फिर लिखा है एक। तो यहाँ पे देखो ये लड़की बता रही है कि किसी भी लाइन में कोई भी अंक दोहराया नहीं गया है, यानी कि जो लाइन बनी है एक लाइन में एक अंक एक ही बार यहाँ पे लिखा हुआ है। अब इसी तरह तुम भी ए बी सी को नीचे दिए गए बॉक्स में लिखो, कोई भी अक्षर दोहराया ना जाए। इसी तरह आपको अब क्या करना है, ऊपर तो देखो अंकों का इस्तेमाल किया था, अब आपको अक्षर का इस्तेमाल करना है, लेकिन यह ध्यान में रखना है कि कोई भी अक्षर दोहराया ना जाए। तो हम सबसे पहली लाइन में कैसे लिखेंगे? हम सबसे पहली लाइन के पहले बॉक्स में लिखेंगे ए, फिर दूसरे बॉक्स में लिखेंगे बी और तीसरे बॉक्स में लिखेंगे सी। अब हम दूसरी लाइन पर आते हैं। दूसरी लाइन के पहले बॉक्स में हम लिखेंगे सी, दूसरे बॉक्स में लिखेंगे ए और तीसरे बॉक्स में लिखेंगे बी। अब हम आते हैं तीसरी लाइन पर। तो तीसरी लाइन के पहले बॉक्स में हम लिखेंगे बी, दूसरे बॉक्स में लिखेंगे सी और तीसरे बॉक्स में लिखेंगे ए। तो इस तरह हमने यहाँ पे ये अपना जो है सारा कंप्लीट कर दिया है और आपने देखा कि एक लाइन में कोई भी अक्षर हमने दोहराया नहीं है।
अब है जादुई पैटर्न। आप देखोगे यहाँ पे लिखा है, एक से सात तक की संख्याओं के इस पैटर्न को देखो। हर एक लाइन में संख्याओं का जोड़ बारह है। तो देखो यहाँ पे ये एक, ये जो जैसे आपने देखा है तारे होते हैं, तारों के आकार का यहाँ पे ये बना रखा है पैटर्न और इनमें अंक लिखे हुए हैं, संख्याएँ लिखी हुई हैं। और देखोगे आप इनको जब जोड़ोगे तो हर किसी का जो जोड़ है वो बारह होगा। तो सबसे पहले हम अगर ऊपर वाली लाइन लें, उसकी संख्याओं को अगर हम जोड़ें तो आप देखोगे दो जमा तीन होगा पाँच और पाँच जमा सात यानी कि हुआ बारह। इसके बाद अगर हम ये तिरछी लाइन के अंकों को जोड़ें, दो जमा चार हुआ छ छ जमा छ हुआ बारह। इसके बाद जब हम ये बीच वाली लाइन को अगर हम अंकों को जोड़ें तो तीन जमा चार हुआ सात और सात जमा पाँच हुआ बारह। उसके बाद आप देखोगे हम क्या करेंगे, ये जो आखिरी वाला तारा है इसकी तिरछी लाइन को हम इसकी संख्याओं को जोड़ेंगे। सात जमा चार ग्यारह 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 जमा एक बारह। तो यहाँ पे आप देखोगे कि आप किसी भी जो लाइनें बनी हुई हैं, इन लाइनों में जो संख्या लिखी है, इनको आप किसी को भी जोड़ोगे तो उसका जो जोड़ है वो बारह ही आ रहा है। अब आगे है, अब तुम एक से नौ तक की संख्याओं को इन तारों में भरो। नियम यह है कि हर लाइन में संख्याओं का जोड़ पंद्रह आए। अब आपको क्या करना है, इसी तरह ऊपर देखो एक से सात तक की संख्याओं का इस्तेमाल किया था, अब आपको एक से नौ तक की संख्याओं का इस्तेमाल करना है। लेकिन जब आप इन लाइनों की संख्याओं को जोड़ो तो उसका जो जोड़ है वो पंद्रह आना चाहिए। तो अब हम करते हैं, हम सबसे पहली लाइन के जो पहला तारा है उस पे हम लिखेंगे दो, दूसरे तारे में लिखेंगे नौ और तीसरे तारे में हम लिखेंगे चार। तो आप देखोगे जब हम दो और नौ को जोड़ेंगे तो बनेगा ग्यारह और ग्यारह में जब हम चार जोड़ेंगे तो हमारा बनेगा पंद्रह। अब हम क्या करते हैं, दूसरी लाइन के पहले तारे में हम लिखेंगे सात, दूसरे तारे में हम लिखेंगे पांच और तीसरे तारे में हम लिखेंगे तीन। अब हम जब इसको जोड़ते हैं तो देखो हमारी क्या संख्या बनती है, सात जमा पांच बारह, बारह जमा तीन पंद्रह।
अब इसी तरीके से हमें तीसरी लाइन में भी करना है। तीसरी लाइन के पहले तारे पर हम लिखेंगे छः, दूसरे तारे पर हम लिखेंगे एक और तीसरे तारे में हम लिखेंगे आठ। तो इन्हें अब जोड़ के देखते हैं क्या संख्या बनती है। छह जमा एक, सात सात जमा आठ, पंद्रह। तो हमने हर संख्या को जब जोड़ के देखा लाइन में तो हमारा पंद्रह ही बना है। तो आप यहाँ पे इसको ये पूरा कर लोगे। अब है जादुई तिकोन। नीचे लिखे अंकों के पेटेर्न को देखो। नियम, त्रिकोण की हर एक लाइन की संख्या संख्याओं का जोड़ नौ है। जैसे कि यहाँ पे आपको देखो ये बता रखा है तीन जमा चार जमा दो, तो तीन जमा चार सात और सात जमा दो नौ। तो आपको इस तरीके से ये करके दिया हुआ है पूरा यहाँ पे। अब यह भी देखो कि त्रिकोण की बाकी दो लाइनों का जोड़ भी नौ होता है या नहीं। तो हमने बाईं तरफ की जो लाइन है उसका जोड़ तो हमने देख लिया कि नौ है। अब हमें दाईं तरफ की लाइन देखनी है। तो तीन जमा पाँच आठ और आठ जमा एक नौ, तो यानी कि इस लाइन का जोड़ भी नौ है। अब हम नीचे वाली लाइन का जोड़ देखेंगे तो दो जमा छः आठ और आठ जमा एक नौ, तो इसकी तीनों लाइनों का जोड़ जो है वो नौ है। आगे है एक से छह तक की संख्याओं का प्रयोग करते हुए अपना जादुई तिकोन बनाओ। अब आपको यहाँ पे एक जादुई तिकोन बनाना है, लेकिन एक से छह तक की संख्याओं का इस्तेमाल करके। उसके बाद कहा है नियम, हर एक लाइन की संख्याओं का जोड़ दस आना चाहिए। नियम है कि जब भी आप जो तीन लाइनें हैं इन तीनों लाइनों की संख्याओं को जोड़ोगे तो उनका जोड़ दस आना चाहिए। तो सबसे पहले तारे में हम लिखेंगे एक, फिर हम जो उसके बाद नीचे जो दो तारे बने हैं पहले में हम लिखेंगे चार और दूसरे में हम लिखेंगे छह। फिर नीचे वाली लाइन में जो तीन तारे बने हैं उनमें पहले में हम लिखेंगे पांच, दूसरे में हम लिखेंगे दो और तीसरे में हम लिखेंगे तीन।
अब हमें जोड़ करके देखना है कि उसका जोड़ दस है या नहीं। तो सबसे पहले हम बाईं तरफ़ की लाइन की संख्याओं को जोड़ेंगे। तो एक जमा चार हुआ पाँच, पाँच जमा पाँच दस। उसके बाद हम दाईं तरफ़ की लाइन की संख्याओं को जोड़ेंगे। एक जमा छः सात और सात जमा तीन दस। अब हम नीचे वाली लाइन की संख्याओं को जोड़ेंगे। पाँच जमा दो सात, सात जमा तीन दस। तो हमने देखा कि हमारा जो जादुई तिकोन है उसकी तीनों लाइनों की संख्याओं का जोड़ दस है। तो अब जो हमारा आगे है संख्याओं की मीनार, वो हम अगली कक्षा में शुरू करेंगे। तो बच्चों, अब हम अपना पाठ आगे शुरू करते हैं। कौन सा पाठ? पाठ दस, पेटेर्न। और पेटेर्न के बारे में पिछली कक्षा में मैंने आपको बताया ही था कि पेटेर्न का मतलब होता है किसी भी कार्य को अलग-अलग करने का तरीका, या फिर जब हम संख्याओं को अलग-अलग तरीकों से लिखते हैं और जब हम अलग-अलग डिज़ाइन से कुछ बनाते हैं, तो इन सभी को हम पेटेर्न कहते हैं। इन सब तरीकों को हम पेटेर्न कहते हैं। तो अब हम अपना पाठ आगे शुरू करते हैं। संख्याओं की मीनार। संख्याओं को मीनार की तरह लगाया जा सकता है। इस संख्या पेटेर्न को समझने के लिए नीचे से शुरू करो। अब यहाँ पे इन्होंने कहा है कि संख्याओं को मीनार की तरह लगाया जा सकता है, जैसे यहाँ पे नीचे लगाया है। अब इन्होंने कहा है कि आपको इस पेटेर्न को समझना है। क्या तुम्हें यहाँ कोई नियम दिखाई दे रहा है? तो हमने देखा कि जो मीनार होती है वो नीचे से बनना शुरू होती है। तो सबसे पहले हमने देखा यहाँ पे तीन बॉक्स बने हुए हैं, जिसमें पहले बॉक्स में लिखा है दस, फिर बीस और फिर तीस। उसके बाद जो उसके ऊपर दूसरी लाइन बनी है उसमें दो बॉक्स बने हैं और पहले बॉक्स में लिखा है तीस। तो हमने देखा कि जो नीचे वाले दो बॉक्स हैं, पहले दो बॉक्स यानी कि दस जमा बीस, उसको जोड़कर हमारे ऊपर पहले वाले बॉक्स की संख्या बनी तीस।
फिर हमने देखा कि दूसरी लाइन में जो दूसरा बॉक्स है उसमें लिखा है पचास। अब पचास संख्या कैसे बनी? जब हमने नीचे वाली लाइन के दूसरे और तीसरे बॉक्स की संख्या को जोड़ा, मतलब बीस जमा तीस, तो हमारी संख्या बन गई पचास। इसके बाद जो तीसरी ऊपर से जो लाइन है तीसरी, जिसमें कि एक ही बॉक्स है, वहां पर संख्या लिखी है अस्सी। अब हमने संख्या अस्सी को कैसे बनाया? तो नीचे जो दो बॉक्स हैं तीस और पचास, हमने इन दोनों को जोड़ दिया, जिससे संख्या बन गई अस्सी। अब आपको नीचे नियम दिया है, नीचे की दो संख्याओं को जोड़कर ऊपर की संख्या बनती है, जैसे कि मैंने अभी आपको यहाँ पे समझाया था। ठीक है, अब हमें क्या करना है, आगे करना है यहाँ पे। इसी नियम को मानते हुए नीचे दिए संख्या मीनारों को पूरा करो। तो पहले आप देख रहे हो ये गोला आकार में जो है एक मीनार बनी हुई है, जिसमें कि चार लाइनों में ये गोले बने हुए हैं। सबसे पहली लाइन में एक गोला है, फिर दूसरी लाइन में दो गोले हैं, तीसरी में तीन और चौथी लाइन में चार गोले हैं। अब हमें उन्होंने जो सबसे आखिरी चौथी लाइन है उसमें देखो चार गोलों में हमें संख्या दी हुई है, उसके ऊपर की संख्या को आपने बनाना है, यानी कि ऊपर का पेटेर्न आपको बनाना है। तो पेटेर्न आपको कैसे बनाना है? नीचे की संख्याओं को जोड़कर। तो हमने देखा सबसे पहले जो है हमारे पास हम जो है पाँच और दस को जोड़ेंगे। तो जब हमने पाँच और दस को जोड़ा तो हमारी संख्या बनी पंद्रह। तो यानी कि जो हम यहाँ पे ऊपर गोले में लिख देंगे पंद्रह। इसके बाद पच्चीस यहाँ पे लिखा ही हुआ है, और पच्चीस कैसे बना? नीचे की दो संख्याओं को जोड़कर, यानी कि दस और पंद्रह को जोड़कर। अब हम तीसरी संख्या बनाएंगे। तीसरी संख्या बनाने के लिए हमें पंद्रह और बीस को जोड़ना होगा। तो पंद्रह जमा बीस हमारा हुआ पैंतीस। अब दो लाइनें हमने कर दी हैं। अब हम पहुंच गए हैं तीसरी लाइन में। तीसरी लाइन में दो गोले बने हुए हैं। तो पहले गोले की संख्या हम कैसे बनाएंगे? पंद्रह जमा पच्चीस। तो पंद्रह जमा पच्चीस हुआ चालीस। उसके बाद हमें दूसरे गोले की संख्या बनानी है, उसके लिए हम बाद वाले गोलों की संख्या को जोड़ देंगे, यानी कि पच्चीस जमा पैंतीस।
तो 25 जमा 35 हुआ 60। अब हमें सबसे ऊपर वाले गोले की संख्या बनानी है और संख्या हम कैसे बना रहे हैं? दो नीचे वाली दो संख्याओं को जोड़कर। तो अब हम 40 और 60 को जोड़ देंगे तो संख्या बनेगी 100। अब इसी तरह हमें दूसरी मीनार को पूरा करना है और इस मीनार में भी आप देखोगे कि जो सबसे नीचे की लाइन है उसमें हमें संख्या दी हुई है एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब हमें उससे ऊपर वाली लाइन की संख्या बनानी है। तो सबसे पहले वाले बॉक्स में क्या संख्या आएगी? हमें नीचे वाले जो पहले दो बॉक्स हैं उनकी संख्या को जोड़ना है। एक जमा दो, तो हमारी संख्या बनी तीन। अब दूसरे बॉक्स के लिए हम संख्या जोड़ेंगे दो जमा तीन यानी कि पाँच। अब तीसरे बॉक्स के लिए हम संख्या जोड़ेंगे तीन जमा चार यानी कि सात। इसके बाद चौथे बॉक्स के लिए हम संख्या जोड़ेंगे चार जमा पाँच यानी कि नौ। अब हम नीचे से तीसरी लाइन पे पहुंच गए हैं। तो तीसरी लाइन के पहले बॉक्स की संख्या हमें बनानी है। उसके लिए हम क्या करेंगे, उससे नीचे वाली लाइन के जो बॉक्स है उसकी संख्या को जोड़ेंगे। तो तीन जमा पाँच संख्या बनी आठ। अब दूसरे बॉक्स की संख्या पाँच जमा सात यानी कि बारह। अब तीसरे बॉक्स की संख्या बनानी है तो उसके लिए हम सात और नौ को जोड़ देंगे। तो सात जमा नौ सोलह। अब हम नीचे से आप गिनोगे तो हम चौथी लाइन पे पहुंच गए हैं और चौथी लाइन में दो बॉक्स हैं। तो पहले बॉक्स की संख्या को बनाने के लिए हम आठ जमा बारह इनको जोड़ेंगे, संख्या बनेगी बीस। इसके बाद बारह और सोलह को जोड़ देंगे तो संख्या बनेगी अट्ठाईस। अब हम सबसे ऊपर वाले बॉक्स पे पहुंच गए हैं और उसके नीचे दो ही बॉक्स हैं तो उन दोनों संख्याओं को हम जोड़ देंगे बीस जमा अट्ठाईस, जिससे कि हमारी संख्या बन गई है अड़तालीस। तो इस तरह हमने अपनी दोनों मीनारें पूरी कर दी है। अब आगे बढ़ते हैं। बराबर जोड़ का नियम। कुछ दोस्त संख्या कार्डों के साथ खेल रहे हैं। देखो वह संख्याओं को कैसे जोड़ रहे हैं। आप देख रहे हो यहाँ पे ये बच्चे हैं और इनके हाथ में कार्ड हैं जिनमें की संख्याएं लिखी हुई हैं।
बाएँ से पहला और दाएँ से पहला। तो उन्होंने क्या करा कि बाएँ से पहला हमने देखा ग्यारह है और दाएँ से पहले, पहला है सोलह। तो जब ग्यारह और सोलह को जोड़ा तो हमारे पास आया सत्ताईस। फिर जब हमने दाएँ से, बाएँ से दूसरा और दाएँ से दूसरा, यानी कि पंद्रह और बारह और पंद्रह को जोड़ा तो भी हमारी संख्या बनी सत्ताईस। फिर बाएँ से तीसरा और दाएँ से तीसरा जो संख्या है, उनको भी हमने जोड़ा, यानी कि तेरह जमा चौदह तो भी हमारी संख्या बनी सत्ताईस। तो अब यहाँ पे लिखा है, क्या तुम वह नियम ढूंढ सकते हो जिससे हर बार संख्याओं का जोड़ बराबर आ रहा है? नियम संख्याओं का जोड़ बराबर आएगा अगर हम इन संख्याओं को जोड़ें, बाएँ से पहली और दाएँ से पहली, बाएँ से दूसरी और दाएँ से दूसरी, बाएँ से तीसरी और दाएँ से तीसरी। तो ये हमने अभी कर दिया है यहाँ पर। अब तुम कोई भी संख्या लिखो और फिर उससे अगली तीन संख्याएँ लिखो। इसी नियम को मानते हुए एक पेटेर्न बनाओ। अब आपको यहाँ पे देखो चार बॉक्स दिए हैं और आपको कहा है कि कोई संख्या आपको ऐसी बनानी है कि जब आप उसको बाएँ से पहली और दाएँ से पहली जोड़ो तो उसका जोड़ बाएँ से दूसरी और दाएँ से दूसरी के जोड़ के बराबर हो। तो हम ये संख्या बनाते हैं, हम लिखेंगे छ सात आठ नौ। अब हमने देखा कि हमारी बाएँ से जो पहली संख्या है वो है छः और दाएँ से पहली संख्या है नौ। और जब हमने छः और नौ को जोड़ा तो हमारी संख्या बनी पंद्रह। इसी तरह जब हमने बाएँ से दूसरी संख्या यानी कि सात और दाएँ से दूसरी संख्या ली आठ और इनको जोड़ा तो भी हमारी संख्या बनी पंद्रह। यानी कि हमारी संख्या दोनों को जब हमने ये पेटेर्न लगाया तो दोनों का जोड़ बराबर निकला, इसलिए हमारा ये पेटेर्न अब पूरा हो गया। अब है जोड़ के पेटेर्न, एक जमा दो जमा तीन बराबर में छः।
दो जमा तीन जमा चार बराबर नौ, तीन जमा चार जमा पाँच बराबर बारह। तो यहाँ पे ये लड़की कहती है, ओ, हर जोड़ पिछले जोड़ से तीन ज़्यादा है। तो जो कि आप देख ही रहे हो, जब यहाँ पे तीनों लाइनों के जो जोड़ हैं उनमें आप देखोगे तो सबसे पहले का जोड़ आया है छः, फिर दूसरे का जोड़ आया है नौ और तीसरे का जोड़ आया है बारह। तो छः से तीन ज़्यादा नौ है और नौ से तीन ज़्यादा बारह है। तो वही यहाँ पे लड़की कह रही है, हर जोड़ पिछले जोड़ से तीन है। अब अगला जोड़ का पेटेर्न देखो आप, यहाँ पे एक जमा दो जमा तीन जमा चार बराबर में दस, फिर दो जमा तीन जमा चार जमा पाँच बराबर में चौदह, तीन जमा चार जमा पाँच जमा छः बराबर में अट्ठारह। अब यहाँ पे लड़का कहता है यहाँ हर जोड़ पिछले जोड़ से चार ज्यादा है। तो आप देख ही रहे हो दस से चार ज्यादा है चौदह और फिर चौदह से चार ज्यादा है अट्ठारह। अब तुम पांच संख्याओं के साथ पेटेर्न बनाने की कोशिश करो। अब आपको क्या करना है, आपने यहाँ पे देखा था कि जो पहला जोड़ का पेटेर्न है वह तीन संख्याओं के साथ था, दूसरा चार संख्याओं के साथ था। अब आपको पांच संख्याओं के साथ पेटेर्न बनाने की कोशिश करनी है और इसमें नियम क्या होना चाहिए कि हर बार हर जोड़ पिछले जोड़ से पांच ज्यादा हो। जैसे कि अभी पहले आपने देखा था कि पहले वाले पेटेर्न में हर पिछली संख्या जो है आगे वाली संख्या से आगे तीन ज्यादा थी। उसी तरह अब दूसरे पेटेर्न में हमने देखा था कि पिछली संख्या से चार ज्यादा थी। अब आपको करना है कि पिछली संख्या से पांच ज्यादा हो। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहली लाइन में लिखेंगे एक जमा दो जमा तीन जमा चार जमा पाँच, तो जिसका जोड़ होगा पंद्रह। फिर दूसरी लाइन में हम लिखेंगे दो जमा तीन जमा चार जमा पाँच जमा छः, जिसका जोड़ होगा बीस। फिर तीसरी लाइन में हम लिखेंगे तीन जमा चार जमा पाँच जमा छः जमा सात, जिसका जोड़ होगा पच्चीस। फिर चौथी लाइन में हम लिखेंगे चार जमा पाँच जमा छ जमा सात जमा आठ, जिसका जोड़ होगा तीस। फिर पांचवी लाइन में हम लिखेंगे पाँच जमा छ जमा सात जमा आठ जमा नौ, जिसका जोड़ है पैंतीस। तो हमने जोड़ के पेटेर्न में देखा कि जो पिछली संख्या है वो पाँच, अगली संख्या जो है वो उससे पाँच ज़्यादा है, क्योंकि पहली संख्या का जोड़ हमने देखा था पंद्रह था, फिर पंद्रह से पाँच ज़्यादा बीस, फिर बीस से पाँच ज़्यादा पच्चीस, और पच्चीस से पाँच ज़्यादा तीस, और फिर तीस से पाँच ज़्यादा पैंतीस। तो क्या हर बार हर जोड़ पिछले जोड़ से पाँच ज़्यादा है? तो हाँ, हर बार जो हर जोड़ है वो पिछले जोड़ से पाँच ज़्यादा है। इसके बाद गुप्त संदेश, तुम क्या कर रहे हो? मेरे दोस्त ने जो पत्र मुझे दिया है उसे पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, पर मुझे तो समझ नहीं आ रहा। तो लड़की कहती है, अच्छा मुझे देखने दो, यह तो कोई गुप्त संदेश लग रहा है। आप यहाँ पे देख रहे हो लड़के के हाथ में ये संदेश है और इसमें संख्याएं लिखी हुई है, सात, पंद्रह, पंद्रह, चार, चौदह, नौ, सात, आठ और बीस। अब जो यहाँ पे लड़की है यामिनी, उसने नियम समझाया। अक्षरों के लिए संख्याओं का प्रयोग किया गया है, जैसे J बराबर दस है, P बराबर सोलह है, अतः जंप हो जाएगा। इस सूची को अक्षरों और संख्याओं की मदद से पूरी करो। अब उसने क्या कहा है कि जो संदेश है उसमें उसने संख्याएं लिखी हैं, लेकिन ये जो संख्याएं हैं ये अक्षरों के लिए लिखी हुई है, यानी कि जैसे कि ए बी सी डी है तो जिस नंबर पे जो अक्षर आता है उसके लिए वो संख्या इस्तेमाल करके उसने एक संदेश बनाया है। अब आगे आपको कहा है कि इस सूची को अक्षरों और संख्याओं की मदद से पूरा करो। तो हमने देखा ए के नीचे लिखा है बी, ए के नीचे लिखा है एक, बी के नीचे दो, सी के नीचे तीन, डी के नीचे चार, ई के नीचे पाँच। तो अब हम आगे करेंगे।
एफ़ के नीचे छः, जी के नीचे सात, एच के नीचे आठ, आई के नीचे नौ, जे के नीचे दस, के के नीचे ग्यारह, एल के नीचे बारह, एम के नीचे तेरह, एन के नीचे चौदह, ओ के नीचे पंद्रह, पी के नीचे सोलह, क्यू के नीचे सत्रह, आर के नीचे अट्ठारह, एस के नीचे उन्नीस, टी के नीचे बीस, यू के नीचे इक्कीस, वी के नीचे बाईस, डब्ल्यू के नीचे तेईस, एक्स के नीचे चौबीस, वाई के नीचे पच्चीस और जेड के नीचे हम लिखेंगे छब्बीस। तो हमने ये सूची पूरी कर दी है। अब इसके बाद हमें कहा है, टीनू अपने दोस्त को गुड मॉर्निंग लिखकर देना चाहती है। इस नियम को मानते हुए उसे क्या लिखना होगा? तो हमें अब क्या करना है, अक्षरों के बदले जिस नंबर पे वह अक्षर आ रहा है उन उस संख्या को हम इस्तेमाल करेंगे। तो उसको क्या लिखना है, उसको लिखना है गुड मॉर्निंग। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जी कौन से नंबर पर आ रहा है। जी आ रहा है सात नंबर पर, तो जी के लिए हम लिखेंगे सात। उसके बाद ओ के लिए लिखेंगे हम पंद्रह, फिर से ओ है तो ओ के लिए लिखेंगे हम पंद्रह, और डी है चार नंबर पर तो डी के लिए लिखेंगे हम चार। इस तरीके से हमने लिखा गुड। अब हम लिखेंगे मॉर्निंग, तो मॉर्निंग में एम के लिए लिखेंगे तेरह, ओ के लिए पंद्रह, आर के लिए अट्ठारह, एम के लिए चौदह, एन के लिए चौदह, आई के लिए नौ, एन के लिए फिर चौदह और जी के लिए सात। तो इस तरह हमने लिखा गुड मॉर्निंग। अब अगर हम नियम को बदल दें और बी के स्थान पर एक लिख दें, डी के स्थान पर तीन लिख दें और इस तरह लिखते जाएं तो हम लेट अस डांस कैसे लिखेंगे। अब उन्होंने क्या करा है, एक संख्या आगे बढ़ा दी है। जैसे कि पहले बी दो नंबर पर था, अब उन्होंने कहा कि बी एक नंबर पर है, तो एक संख्या कम हो गई है। तो अगर हम इसी तरीके से आगे करते जाएं तो आप देखोगे हमें लिखना है लेट अस डांस। तो हमने जब सूची में देखा कि एल हमारा बारह नंबर पर है, पर हमें क्या करना है, एक संख्या पिछली लिखनी है। तो एल के लिए हम लिखेंगे ग्यारह, और ई पाँच नंबर पर है तो ई के लिए लिखेंगे हम चार और टी हमारा बीस नंबर पर है तो टी के लिए लिखेंगे हम उन्नीस। तो इस तरह हमने लिखा हमने लेट, अब हम लिखेंगे अस। यू है हमारा इक्कीस नंबर पर पर हमें पिछली संख्या लिखनी है तो यू के लिए लिखेंगे हम बीस और एस है उन्नीस नंबर पर तो एस के लिए लिखेंगे हम अठारह। तो हमने लिखा अस। अब हम लिखेंगे डांस। डांस में डी के लिए हम लिखेंगे तीन, ए के लिए हम लिखेंगे छब्बीस। ए के लिए हम छब्बीस क्यों लिखेंगे? क्योंकि आप देखोगे कि ए से पहले अगर हम ए से जेड तक कर रहे हैं तो अब जेड जो बी के पास एक चला गया तो ए जेड का नंबर है छब्बीस तो वो छब्बीस हमारा ए के पास आ जाएगा। तो ए के लिए लिखेंगे छब्बीस, एन के लिए लिखेंगे तेरह, सी के लिए हम लिखेंगे दो और ई के लिए हम लिखेंगे चार। तो इस तरीके से हमने लिखा डांस। तो ये हमारा हो गया लेट अस डांस. अब आगे है कुछ और गुप्त संदेश। यहाँ पे आप देखोगे कि यामिनी के हाथ में दो संदेश हैं और फिर यहाँ पे लड़के के हाथ में भी दो संदेश हैं। अब शबलू और जग्गू एक खेल खेल रहे हैं। वह कुछ गुप्त संदेश लिख रहे हैं, पर काहुली उनको समझ नहीं पा रही है। इसलिए जग्गू ने नियम समझाया। जग्गू, देखो हमने हर एक अक्षर को उसके अगले अक्षर से बदल दिया है, इसलिए एफ के स्थान पर जी, एन की जगह पर ओ लिख रहे हैं, इसलिए यस जेड एफ टी बन गया है। अब उन्होंने क्या कहा कि उसने अगले अक्षर से उसको बदल दिया है। इसका मतलब हुआ कि अगर हम कहीं पे ए लिखना चाहते हैं तो हम ए नहीं लिखेंगे, उसका अगला अक्षर यानी कि बी लिखेंगे। अगर हमें कहीं पर ई लिखना है तो हम ई नहीं लिखेंगे, उसका अगला अक्षर एफ लिखना है। तो वही यहाँ पे कहा उसने। तो यहाँ पे उसने बताया कि यस लिखना था, यस में वाई है, वाई का अगला अक्षर होता है जेड, उसके बाद ई है, ई का अगला अक्षर होता है एफ, फिर है एस, एस का अगला अक्षर होता है टी। तो यस जो है वो जेड एफ टी बन गया। तो काहुली कहती है, ओह अब समझ में आया।
काहुली, अब तुम बता सकते हो कि मैंने क्या लिखा है? X F B S F G S J F O E T. तो सबसे पहले हम एक्स और एफ में देखते हैं क्या बनता है। तो जब हमने देखा एक्स के बाद आता है डब्ल्यू, तो एक्स बन गया डब्ल्यू और एफ है आ, हमारा पहला, हमें पहला अक्षर लेना है। तो एक्स से पहले आता है डब्ल्यू, एक्स हो गया डब्ल्यू और एफ से पहले आता है ई, तो एक्स एफ बन गया हमारा वी। के बाद हमें बी एस एफ पे देखना है। तो बी से पहले आता है ए, एस से पहले आता है आर और एफ से पहले आता है ई। तो बी एस एफ का मतलब है आर. इसके बाद जी से पहले आता है एफ, एस से पहले आता है आर, जे से पहले आता है आई, एफ से पहले आता है ई, ओ से पहले आता है एन, ई से पहले आता है डी और टी से पहले आता है एस। तो ये बन गया फ्रेंड्स, मतलब कि यहाँ पे लिखा था वी आर बेस्ट फ्रेंड्स. अब काहुली का गुप्त संदेश क्या था? तो काहुली का गुप्त संदेश मैंने आपको बता दिया, वी आर बेस्ट फ्रेंड्स. अब आगे पूछा है शबलू और जग्गू ने क्या लिखा था? तो ऊपर यहाँ पे ये शबलू और जग्गू ने लिखा हुआ है, ये हमें बताना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे लिखा है I F M M P. तो आई से पहले है एच, एफ के लिए होगा ई, क्योंकि एफ से पहले ई आता है। फिर एम के लिए हम लिखेंगे एल, फिर से एम के लिए लिखेंगे एल और पी के लिए लिखेंगे ओ। तो I F M M P का मतलब हुआ हेलो। उसके बाद लिखा है I P x. तो I P x का मतलब क्या होगा? आई से पहले होता है एच, पी से पहले होता है ओ और एक्स से पहले होता है डब्ल्यू। तो I P x का मतलब हुआ हाउ. फिर है बी एस एफ, बी से पहले होता है ए, एस से पहले होता है आर और एफ से पहले होता है ई। तो बी एस एफ का मतलब हुआ आर. इसके बाद जेड पी वी, तो जेड पी वी का मतलब हुआ यू, क्योंकि जेड से पहले है वाई, पी से पहले ओ और वी से पहले यू होता है। तो यहाँ पे शबलू ने लिखा है हेलो how are you.
उसके बाद यहाँ पे जो है जग्गू ने लिखा है जी जे ओ एफ। तो जी से पहले एफ, जे से पहले आई, ओ से पहले एन और एफ से पहले ई। तो जी जे ओ एफ का मतलब हुआ फाइन। इसके बाद U I B O L, U के लिए टी, आई के लिए एच, बी के लिए ए, ओ के लिए एन और एल के लिए के, यानी कि thank. फिर है जेड पी वी, जेड के लिए वाई, पी के लिए ओ और वी के लिए यू, यानी कि यू। तो हमारा जो संदेश बना वो बना फाइन thank you. उसके बाद शबलू फिर बोलती है एक्स जे एम एम, मतलब एक्स के लिए डब्ल्यू, जे के लिए I, am के लिए एल और एम के लिए एल, यानी कि विल. फिर जेड पी वी, जेड के लिए वाई, पी के लिए ओ, वी के लिए यू, यू फिर क्यू के लिए पी, एम के लिए एल, बी के लिए ए और जेड के लिए वाई, यानी कि प्ले, you play. फिर लिखा है X J U I, X के लिए डब्ल्यू, जे के लिए आई, यू के लिए टी और आई के लिए एच, यानी कि विद। फिर है एन एफ, तो एन के लिए एम, एफ के लिए ई, मी। तो यहाँ पे शबलू ने संदेश दिया है will you play with me. तो जग्गू यहाँ पे कहता है जेड एफ टी। तो जेड एफ टी आपको पहले भी बताया था, जेड से पहले होता है वाई, एफ से पहले होता है ई और टी से पहले होता है एस, यानी कि जेड एफ टी का मतलब हुआ यस। तो आपको बस इसमें एक चीज का ध्यान रखना है कि जो अक्षर आप लिखना चाहते हो आप उसके लिए उससे पहले वाला अक्षर इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे लिखा है इसी नियम को अपनाते हुए meet me on the moon लिखने की कोशिश करो। तो हमने देखा था जब हम गुप्त संदेश से अपना संदेश लिख रहे थे तो हम अक्षर से पहले वाला अक्षर इस्तेमाल कर रहे थे। अब हमें संदेश दिया है लेकिन हमें इसे गुप्त संदेश में लिखना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो अक्षर हमें दिया हुआ है हम सूची से उसका अगला अक्षर इस्तेमाल करेंगे।
जैसे कि यहाँ पे लिखा है मीट, तो मीट में हमें सबसे पहले लिखना होगा एम, लेकिन हम एम नहीं लिखेंगे, एम से अगला अक्षर लिखेंगे यानी कि एन। तो एम के लिए लिखेंगे हम एन, फिर है डबल ई, तो ई से अगला अक्षर होता है एफ, तो हम यहाँ पे लिखेंगे डबल एफ। फिर है टी, टी से अगला अक्षर होता है यू, तो मीट के लिए हम लिखेंगे एन एफ एफ यू। अब हमें लिखना है मी, तो मी से अगला अक्षर एन और ई से अगला अक्षर एफ, यानी कि एन एफ। अब हमें लिखना है ऑन, तो ओ के लिए लिखेंगे पी और एन के लिए लिखेंगे ओ, तो पी ओ। अब हमें लिखना है द, तो टी के लिए यू, एच के लिए आई और ई के लिए एफ, तो यू आई एफ। अब हमें लिखना है मून, तो एम के लिए एन, डबल ओ के लिए हम लिख देंगे डबल पी और एन के लिए ओ, यानी कि एन डबल पी ओ। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप गुप्त संदेश से संदेश को सही करके लिख रहे हो तो आप अक्षर से पहले वाला अक्षर लिखोगे, और अगर आपको संदेश दिया है और आपको उसको गुप्त संदेश में बदलना है तो जो अक्षर आप लिखना चाहते हो उससे अगला अक्षर इस्तेमाल करोगे। अब कहा है तुम अपने नियम बना सकते हो और अपने दोस्तों से यह गुप्त संदेश समझने को कह सकते हो। अब यहाँ पे इन्होंने किताब में अपना नियम बना रखा था, लेकिन आप जब अपने दोस्तों के साथ बैठकर ऐसे गुप्त संदेश बना सकते हो जिसमें कि आप अपने नियम को इस्तेमाल कर सकते हो। अब है उल्टा पुल्टा। अनीशा खेल रही है, वह अपने दोस्तों को दिखा रही है कि वह अपने सिर पर खड़ी हो सकती है। अब अनीशा इस कार्ड से खेल रही है, यह कार्ड उल्टा होकर कैसा दिखेगा यहाँ बनाओ। तो अब आपको क्या करना है, इस कार्ड को यहाँ पे बनाना है। तो आप देखोगे कि अगर आप इस कार्ड को उल्टा करके देखोगे तो भी ये ऐसा ही दिखेगा, इसकी तरह ही। तो आपको ये यहाँ पर बनाना है। अब है फर्श के पेटेर्न। क्या तुमने कभी ऐसा फर्श देखा है जिसमें ऐसी टाइल्स लगी हुई हो? तो हाँ, हमने ऐसे कई तरह के फर्श देखे हुए हैं जहाँ पे कि ऐसे अलग-अलग तरह की टाइल्स लगी होती हैं। इन टाइल्स को फर्श पर कुछ इस तरह लगाया जाता है कि यह पूरी तरह से फर्श पर फैल जाएं और बीच में खाली जगह भी ना बचे। तो आप देख रहे हो ये टाइल्स लगी हुई हैं और बीच में फर्श हमें नहीं दिख रहा है, खाली जगह यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है।
अब तुम इस फर्श को दी गई टाइल्स से भरो। तो आप देख रहे हो यहाँ पे ये पैटर्न बना हुआ है, आपको इसको पूरा करना है। जैसे कि यहाँ पे देखा आपने कि पहले पीले रंग से भरा हुआ है, फिर नीले रंग से, फिर से पीले रंग से और फिर नीले रंग से। तो इसी तरह आपको ये फर्श जो है पूरा करना है, इसको टाइल्स से आपको भरना है। फिर है, क्या तुम एक वृत्त के आकार की टाइल्स से फर्श ढक सकते हो? इस हरी टाइल के प्रयोग से फर्श को बिना जगह छोड़े भरने की कोशिश करो। क्या तुम कर पाए? अपने दोस्तों से चर्चा करो। अब जैसे यहाँ पे ये एक वृत्त आकार की टाइल बनाई हुई है, उसके बाद आपको यहाँ पे सारी जगह इसी तरह की टाइल बनानी है। तो जब आप टाइल्स बना लोगे तो यहाँ पे लिखा है कि इस हरी टाइल के प्रयोग से फर्श को बिना जगह छोड़े भरने की कोशिश करो। लेकिन जब आप देखोगे कि आप यहाँ पे वृत्त बना लोगे तो बीच में उसके खाली जगह रह जाएगी। यहाँ पे लिखा भी है कि क्या टाइल से फर्श ढक सकते हो? तो नहीं, वृत्त आकार की टाइल्स से हम सारी फर्श की सारी जगह को नहीं ढक सकते, क्योंकि बीच में खाली जगह रह जाती है। फिर है, नीचे बने टाइल के पैटर्न को पूरा करो। तो ये यहाँ पे टाइल्स आपको दी हुई हैं, इसको आपको पूरा करना है। तो जो यहाँ पे फूल के आकार में जो टाइल बनी है, वहाँ पे आपको गुलाबी रंग करना है। उसके बाद जो छोटी छोटी टाइल्स बनी हुई है, जो कि पतंग के आकार यहाँ पे बने हुए हैं, ये आपको बनाने हैं और उस पे आपको नीला रंग करना है। तो ये आपके लिए कार्य है, इसको आप पूरा करेंगे। फिर है घ, रमैया ने अपने ब्लॉक की मदद से एक दीवार बनाई है। क्या तुम उसके लिए इस दीवार को पूरा कर सकते हो? तो आपको ये पूरा करना है। आप कैसे पूरा करोगे? आपने देखा कि सबसे पहले जो है यहाँ पे पीले रंग से बना हुआ है। उसके बाद फिर नीले रंग का बना है जिसपे लाइनें खींची हुई हैं। फिर ये यहाँ पे आपने देखा कि हल्का बैंगनी कलर है जिसपे कि बीच में बिंदुओं से फूल बना है और फिर से पीला रंग है, फिर नीला रंग है लाइनों वाला, फिर बैंगनी रंग है जिसपे कि बिंदु से फूल बना है। तो उसके बाद हम फिर से क्या करेंगे, पीला रंग करेंगे यहाँ पे।
पीले रंग के बाद फिर आप नीला रंग करेंगे जिस पे कि लाइनें बनी है। नीले रंग के बाद फिर हम करेंगे हल्का बैंगनी रंग और उसके बाद फिर से हमारा आ जाएगा पीला रंग। तो इसी तरीके से आपको ये पैटर्न जो है यहाँ पे पूरा ये करना है, जिस जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है। फिर है, रेनू ने इस दीवार पर रंग करना शुरू किया है, अब तुम उसकी इस काम में मदद करो। तो यहाँ पे आप सभी देख रहे हो कि रेनू जो ये बना रही है, जो इसने रंग करा है, ये तिरछे में कर रही है। तो सबसे पहले उसने जो एक ये जो घुमावदार बॉक्स बना है, उसमें उसने हरा और पीला रंग करा है। फिर जो दूसरा बॉक्स है, उसमें उसने पीला और लाल रंग है, आधे आधे रंग हो रखे हैं सब में। फिर उसके बाद उसने फिर से हरा और पीला है, फिर पीला और लाल, फिर हरा और पीला, फिर पीला और लाल। तो अब आप आगे क्या करोगे? हरा और पीला, फिर पीला और लाल, फिर हरा और पीला और पीला और लाल। इसी तरह आप नीचे इसको देखते हुए अच्छे से ध्यान से पूरा करेंगे, जिससे कि आपकी ये दीवार पर पूरा रंग आप कर लोगे। और हमारा ये पाठ पैटर्न खत्म होता है, जो कि बहुत ही अच्छा पाठ था, जिसमें कि हमने अलग-अलग तरीकों से कार्यों को करना सीखा है, डिज़ाइन के बारे में पैटर्न बनाने सीखे हैं, संख्याओं के पैटर्न हमने सीखे हैं, अक्षरों के लिए हमने पैटर्न सीखे हैं, जो कि बहुत ही अच्छा था। तो इसको आप दोहराइए और दोबारा से इसको करिए अच्छे से।